10 AC चेतावनिया संकेट जो आपके शरीर में पोशक ततों की कमे को बताते हैं क्या आप हाली में सुस्त या मूडी में सुस कर रहे हैं जब आप आईने में देखते हैं तो क्या आप मुश्किल से खुद के चहरे को पहचानते हैं आपको कुछ महतोपूर्ण निूट्रियंस की कमी हो सकती है मानव शरीर अविश्वासनिय रूप से जटिल है और यह आपने संतुलन को बनाए रखने के लिए लगातार काम कर रहा है और किसी भी मशीन की तरह इसके लिए ठीक से काम करने के लिए इसे सही इंधन की आवशक्यता होती है यदि आप अपने शरीर की अपूर्ती नहीं करते है जो उसे चाहिए तो लास्ली आपके स्वास्तका ही नुकसान होगा कारण जो भी हो यहाँ कुछ सबसे आम संकेत जो आपके कुछ इंपोर्टेंट नियुट्रियंस की कमी को बताते है नंबर वन ठकान और कमजोरी यदि आप नियमित रूप से ठका हुआ महसुस कर रहे है और नीन की कुछ अच्छी रातों के बाद भी राहत नहीं पाते तो यह एक संकेत हो सकता है कि आपके शरीर में कुछ अवशक के विटामिन और खनीजों की कमी है आइरेन विटामिन B12 और विटामिन D विशेश रूप से आपके शरीर के उर्जास्थर को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है जब आप इन में से पर्याप्त नहीं होते हैं तो आपका शरीर ठीक से काम नहीं कर सकता जिससे सामान्य थकान और कमजरी हो सकती है नमबर टू खराब पचन जबकि खराब पचन विभीन प्रकार के कारणों के कारण हो सकता है जिसमें तना और कुछ मेडिकल कंडिशन्स भी शामिल है यह पोशक ततों की कमियों का संकेर भी हो सकता है विशिश रूप से विटामिन B6 और मेगरिशियम की कमी आपके शरीर को भोजन को ठीक से पचाने की क्षमता में हस्तक्षिप कर सकती है जिससे ब्लोडिंग गास और कग जैसे लक्षन हो सकते है यह सुनिचित करना की आप इन पोशक ततों का परियाप्त उपभूख करते है आपके पचन तंत्रों को सुचारू रूप से चलाने में मदद कर सकते है जब एक हेलदी अम्योन सिस्टम को बनाए रखने की बात आती है तो उचित पोशक तत्व के सेवन के महत्व को कम करके नहीं आंका जाना चाहिए यदि आपको लगातार संक्रमन हो रहा है तो यह संकेत है कि आपका शरीर अधिक जिंक के साथ साथ विटामिन C और D का उप्योग कर सकता है यह बैक्टेरिया और वाइरस से लड़ने और आपको स्वस्त रखने के लिए आवशक के कुछ सबसे मुहत्वपूर्ण विटामिन और खनीज है नमबर फोर सूखी त्वचा उजवल स्वस्त त्वचा को प्राप्ट करना एक एसी चीज है जिसके लिए हम सभी प्रयास करते हैं लेकिन अगर आपको अपनी त्वचा से परेशानी हो रही है विशेश रूप से सर्दियों के महिनों के दोरान तो इसका मतलब यह हो सकता है कि आपको परियाप्त विटामिन A, विटामिन E और ओमेगा 3 फेटी ऐसीड नहीं मिल रहे हैं यह पोशत तत्वचा को हाइट्रेटेड और मॉर्चुराइज रखने में महत्वपूर्ण भूमी का निभाते हैं और यह तक की जुरियों को कम करने में भी मदद कर सकते हैं नमबर 5, हड्डियों में दर्द यदि आप हड्डियों में दर्द का अनुभव कर रहे हैं तो इस कारण पर गोर करना सुनिचित करें जितने आप आपने बच्पन में चंचल हुआ करते थे तो अब आप उतने चंचल नहीं हो सकते बस यह नव माने की दर्द और तकलीफ उम्र बढ़ने की प्रक्रियाग का हिस्सा है वे विटामिन A और D के निम्रस्थर का संकेत हो सकता है यह विटामिन हड़ी के स्वास्तों को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते है और या तो हड़ी से सम्मंदित समस्या हो सकती है नमबर 6 कमजोर बाल या नाकुन यदि आप कमजोर बालो या नाकुन से निराश है जो आसानी से तूटते है या विभिन्न होते है तो आप अपने आहार पर विचार कर सकते है जाहिर है एसे अन्य कारण भी हो सकते है जो कमजोर बालो या नाकुनों में योगदान कर सकते है जैसे कि स्टाइडिश टूल और उत्पादों का उप्योग नुकसान कर सकते है लेकिन यह भी संबव है कि आपके स्वस्थ बालो और नाकुनों के लिए परियाप्त बायोटिन आयन और जिंक की कमी हो फिर भी यह सुनिचित करना कि आप इन पोशक तत्वों के लिए परियाप्त हो यह एक लंबा रस्ता ते करने के समान है नमबर 7 ब्रेन वाश यदि आपको ध्यान के इलिद करने और चित एकाग्रिद करने में परिशानी हो रही है और आपको लगता है कि आपका ब्रेन एक कोहरे में पंस गया है तो यह एक पोशक तत्वों की कमी का संकेत हो सकता है जबकि brainwash कई चीजों के कारण हो सकता है यह omega 3, fatty acid, vitamin B12 और vitamin D के निम्रस्थर का भी संकेत हो सकता है यह तीनों आपके brain की ठीक से काम करने की शमता का समर्थन करने के लिए एक साथ काम करते है जब उनके पास कमी होती है तो यह समरती ध्यान और सोच के साथ सभी प्रकार की समस्याओं को जन्म दे सकता है यदि आप कभी भी आपने बेड में जकड़न के साथ रात के बीच में जाकते हैं तो आप जानते हैं कि यह कितना अविश्वसनिय रूप से दर्दनाख हो सकता है मानस्पेशियों में जकड़न कई कारणों के कारण हो सकती है जिसमें डिहाइडरेशन, इलोक्रलाइट, इम्बैलेंस या पोशक तत्व की कमी शामिल है और जबकि यहाँ एक जकड़न है और आम तोर पर चिंता करने की कोई बात नहीं है अगर आप मानस्पेशियों में जकड़न का अनुभव कर रहे हैं जो सिर्फ एक मामूली जुनजुनाहाट से अधिक है तो यह है क्यालशियम, मैग्रेशियम और पोटेशियम के आपके सेवन को बढ़ाने का समय हो सकता है नमबर नाइन, धीमी गती से घाव भरना यदि आप एक चोड से जल्दी ठीक होने के लिए संगर्श करते हैं तो आपके शरीर के पास उचित उपचार की सुविधा के लिए परियाप्त पोशक तत्व नहीं हो सकता वास्तों में धीमी गती से घाव भरने को आम तोर पर विटानिन सी, आयन और जिंक की कमी से जोड़ा जाता है आपने शरीर की प्राक्रतिक उपचार प्रक्रिया का समर्थन करने के लिए इन पोशक तत्व से समरुद दखाते पदाते खाना सुनिचित करें नमबर 10 लो मूड हम सभी अपने मूड में उतार चड़ाव का अनुबव करते हैं लेकिन आगर आप लगातार उतार मेसुस कर रहे हैं तो ये कुछ पोशक तत्व के अपरियाप्त स्थर का संकित हो सकता है विटामिन B12, विटामिन D और ओमेगा 3 फेटी एसिड की कमी विशेश रूप से आपकी मानसिक भलाई को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित कर सकती है इसलिए यह देखने के लिए कि क्या आप इन में से परियाप्त पोशक तत्व प्राप्त करते हैं अपने आहार पर करीब से नजर डाले यदि आप अकेले आहार के माध्यम से आपनी पोशक सम्बंदी जरुरतों को पूरी नहीं कर सकते हैं तो आप सप्लिमेंट भी ले सकते हैं यही कारण है कि एक डॉक्तर के साथ नियमित हेल्ट चेक अप कितने महत्वपूर्ण है वे कमियों को पहचाने और संबोधित करने में मदद कर सकते हैं यह सुनीचित करते हुए कि आपके शेरिल में इस्टतम स्वास्त को बनाए रखने के लिए क्या-क्या अवशक्य है यदि आपको यह वीडियो मददगार लगता है तो इसे एक थम्मेल दे और इसे आपने दोस्तों के साथ शेर करें ताकि हाम ऐसे वीडियो बनाते रह सके इस तरह के और वीडियो के लिए सब्सक्राइब बटन को हीट करें और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करना न भूले थैंक यू